कुछ दिख रहा है अंदर सिर्फ डार्कनेस है यह जो जगह है आज से 700 साल पहले वजूद में आई है मास्क वापस लगा लेते हैं नहीं तो 2000 का चलान लग जाएगा ऐसी जगह है जहां पिंसान आके बोर नहीं होगा यह जा रहे हैं और अभी हम जा रहे हैं एक जगह तो यहां पे बहुत सारे आटो वाले भाई साइब कौन वाले बैड़ जाएं तो देखिए वो जो पीछे वाला है उस्ते जा रहे हैं मास्क वापस लगा लेते हैं तो 2000 का चलान लग जाएगा कि पास का जा रहां ब्रेज के अटो के अंदर अब आ चुके हैं असल में पिछले एक हफते से एक चीज लगातार फील कर रहा हूं वह यह है कि अपसर होता है कि हम पुरानी चीजों को देखते हैं अब जहां हम रहते हैं और फिर भूल जाते हैं गए नहीं गए तो भोपाल के साथ भी ऐसा ही हुआ कि भोपाल में पांच साल रहना हुआ भोपाल की जत्ती पुरानी मौनूमेंट है उसको घूमा नहीं तो सेम दिल्ली के साथ पिछले तीन साल रहने के बाद वैसा ही एहसास हो रहा था तो पिछले एक हफ़ता से लग रहा था कि हम दिल बर का चार पांच घंटा यू बरबाद कर देते हैं तो उसका कुछ यूटिलाइस किया जाए तो उसी का एक रूप है आज कि हम जा रहे हैं हास खास का जो पुराना इलाका है जो तुगलक के दौर का फिरोशा तुगलक के दौर का बादने के लिए तो आप हमारे साथ बने रही हम चलते हैं तो सबसे पहले चौदरी दिलिप सिंग रोड पार करेंगे आप उसके बीच में एक रोड आएगा देन आप सुछ से लेफ्ट टर्न लेंगे तो यह होस खास गाउं रोड है तो इस रोड पर आप देख रहे हैं जा रही है और जा रही है तो हम यहीं पर पुराना गाउं ह है जैसे आप यहां पर यह देखें मॉनुमेंट आपको तिक भी रहा होगा तो यह इसी चीज के लिए मश्यूर है तो हम लोग फिलहाल इधर ही कहीं जा रहा है तो आगे हैं तो अब हम उतर चुके हैं और हम लोग आगे बढ़ रहे हैं कहां पर देखते हैं तो यह जो पॉर्ट बना हुआ है यहां पर जैसे आप हमारे पीछे अगर देखें हैं यहां पर देख कि यह बहुत बड़ा गिरिगिट का यह बनावा है स्ट्रक्चर तो इस तरह से दोस्तों हास खास मेट्रो एस्टेशन से हम पहुँचते हैं हास खास गाओं और यहां पर बगल में ही डियर पार्क है दाई जानिब और जब हम सीधे जाते हैं तो यह वो अलाका है जो प्रोटेक्टेड मॉनुमेंट है और सबसे पहले हम पहुँचते हैं टिकट काउंटर टिकट काउंटर जैसे ही आप जाईजेगा तो आपके लिफ्ट साइड में मिलेगा तो सबसे पहले हम जा रहे हैं टिकट काउंटर इंडियान इसके लिए 25 रुखे पर हेड़ है फ़रंड के लिए 300 तो हम तो इंडियान है विए एक टिकट दे दीजिएगा और चेंज नहीं है और तो वाले को दे दिया तो यह टिकट अब हमें मिल चुका है अब हम इसको लेकर चलते हैं तो आप हमने देखा लिया यह देखिए मेन इंटरेंस है तो आप हम अंदर इंटर कर रहा है और सामने यह देखिए वह सुर्फ के तीन पी अमारत है और यह वाह क्या बात है यह आप देख रहे हैं पुरानी इमारत है तो यह तो जिया तो खिल्जी के दौर की है या तो तुगलक के दौर की है और काफी खुक्षूरत, काफी वसी, काफी बड़ी इमारत यहां पर सारी है जैसे यह देखिएगा इसमें होस खास इस जगे का नाम क्यूं है तो अलाउद्दीन खिल्डी ने यहां पर रहने वाले लोगों के लिए एक होस बनवाया था तो दोस्तों यह अभी हम होस खास कंपलेक्स में हैं यह जो जगह है आज से 700 साल पहले वजूद में आई है और इस जगह को होस खास इस वज़ा कर कहते हैं क्योंकि यहां पर एक होस है, काफी बड़ा टैंक है, तालाब जिसको आप कर सकते हैं जिल भी लोग कहते हैं, मैंन मेड है और यह अलाब दीन खिलजी के दौर में बना था और जो मेडिवल पिरियेड में कहा जाता है कि दिल्ली में कई शहर बसे थे तो यह दूसरा शहर है, यानि जो सीरी फोर्ट का जो इलाका था सीरी फोर्ट बहुत मशूर है, उसके बारे में यह कहा जाता है कि अलाब दीन खिलजी ने मंगोलों का गला काट के सर का ढहर लगा दिया था इसलिए उसको सर से जोडा जाता, बहरहाल यह कहानी भी हो सकती है लेकिन कहने का मतलब यहा है कि सीरी फोर्ट की हूभी एक यह हो दिली का थिल्ली का वाहिद एक फोर्ट है जिसने दिल्ली को defend कर लिया अदरवाय में ऐसा कोई भी किला नहीं है जो defend रहा मतलब सब कभी न कई ढ़ा गया तो सीरी फोर्ट में मंगोल जब आए तो वो हार के गए है और तो ये जो पूरा इलाका है कहलाता है हौसखाथ काफी बहुत बड़ा इलाका है काफी वसी अलाका है काफी पुराने पुराने मॉनुमेंट से जोसे आप हमारे पीछे भी देख रहे होंगे तो ये फिरोश शाह तुगलक और अलाओदीन खिल्जी के दौर से ये जुड़ावा है और इसकी वज़ा ये है कि पहले तुगलक आए तुगलक से पहले यहां पर खिल्जी आए खिल्जी से पहले ममलूक थे तो खिल्जीों ने यहां पर बसाया उनके बाद तुगलक आए तो तुगलक ने भी इस अलाके को काफी बढ़ाया चड़ाया फिरोशा तॉलक के दोर में और खास के जब तैमूर इस जगह आया तो जिसको तैमूर लंग के नाम से भी हम लोग जानते हैं तो उसने भी इस अलाके की खुपसूर्टी को देखकर काफी मतासिर हुआ था और यह मैंने भोल रहा है यहां पर जो बोर्ड लगावा उसमे भी यही बात है तो यह जैसा आप यह देख रहे हैं यह पुरानी इमारत है यह कम से कम 600 साल पुरानी तो जरूर है तो इसके अगर देख रहे हो इसकी दिवारे हैं तो इसमें बहुत सारी चीज है मदर्साब मस्जीद और उस जमाने में जो भी अड्मिनिस्ट्रेटिव चीज हो सकती थी उस जमाने के हुकमरानों ने बना एते तो वक्त के साथ जैसे जैसे नई चीज बनती है तो पुरानी इमारत आज के रेट में टूरिस्ट प्लेस है तो यहां पर बड़ी संख्या में टूरिस्ट आते हैं तो चलिए आपको अंदर लेकर चल रहे है कि यह गेट लगावा है दिवार पर कुछ लोगों ने खूद दिया है आई लब यू वाला जो एक ट्रेंड था तो अगर आप इधर से देख सकते हैं यह देखिए अभी मैं इस तरफ से आया हूँ तो जो जिस होस के बारे में यह जगह होस खास के नाम से मशूर है वो होस को आप नीचे देख रहे होंगे तो यह जो हौज है इसके खूबी यह है कि यह आज से 7-800 साल पहले वजूद में आया मैंमेड हौज है और इसको जो बनाया गिया था इसका पाराहि होस हैॉज लोग रहते थें उसको सीरी फोर्ट के लाम से जाना जाता तो उनको पानी स्पलाई की जा सकते हैं तो तैमूर लंग भी इससे काफी मतासिर हुए यहां की बनावट से तो जैसे आप भी देख रहे हैं काफी पुराना इस्ट्रक्चर है लेकिन काफी हूप सूरत लेकिन एक जो प्रॉब्लम है आप पीछे हमारे आवास सुन रहोंगे चुणियांकी जुनको बर्ड कहते हैं इसके अलावा एक प्रॉब्लम हमारे और हैं जिसको कहते हैं लौफ लौफ बर्ड तो उन लोगों की करास्तानी आप देखे दिवार के उन्होंने कुछ-कुछ अपनी मुहबत का इजहार करते लिए लिख डाला है बहराल तो यह देखिए इसके अंदर हम लोग आ रहे हैं अगर इस सरफ हम चलें तो यह भी आप देख सकते हैं ओ तो है तो साफ सुथरा काफी लेंटीन है तो यहां देखिए तो किसी भी मॉन्यमिन्ट को अगर हम बचाते हैं या देखते हैं लेकिन सक्थी से जग्रोगों के अंदर धरोहर के थें जिम्मेदारी पैدا की जाए और उन्होंने बताया जाए कि धरोहर क्यों जरूरी है तो तब उसको हम और असानी से बचा सकते हैं तो ये भी देखिए पुरानी इमारत है ये क्या है पता तो नहीं चल रहा है लेकिन काफी पुराना काफी ये है और फिर नीचे आप इसके जो ही देख सकते हैं चाहिए आपको अंदर भी लेखर चलें आप ये देखिए ये पूरी जो इमारत है काफी बड़ी काफी लंबी काफी चौड़ी और ये नीचे रास्ता जा रहा है लॉक है गेट और ये रहा है इसके पहले काफी बड़ी फिर ये देखे इंटर हम कर रहे है ये कौन सी जगह है मुझे खुद इसका इल्म नहीं बाट कुछ तो रहा होगा ये बाट के ये जब हम देख रहे हैं पीछे पुरानी मॉनुमेंट्स है गुमबद है तो ये देखिए पुरानी इमारत है इसके दर्वाजे किते पुराने मुझे इसका इल्म नहीं बट आप देख सकते हैं है ना इसी तरह से काफी कुछ है यहां पे जिएक पुरानी इमारत के साथ तो दोस्तों ज्यादातर इमारत के साथ प्रॉबलम यह है कि ठीक ठाक मेंटें है SI अपनी तरफ से जो कर सकती है क्योंकि काफी पुरानी भी तो हो गई है लेकिन जरूरत है कि अगर यह चीज है तो इसको मेंटेंड करने की और इससे सीखना चाहिए कि अगर हम आज कोई चीज बनाते हैं अगर उसको अच्छे से बनाते हैं मटेरियल अच्छे से इस्तमाल करते हैं तो आज से 600-800 साल बाद आने वाली नफले उस चीज को देख पाएंगी तो इसलिए करप्शन नहीं करना है समान अच्छे से बनाना है और जो पुरानी चीज है उसके हिफाज़त करनी है तो दोस्तों अब इस तरफ से हम चल रहे हैं नीचे तो अगर आप देख रहे होंगे ये रास्ता काफी बेहतरी है मैं खुद उपर सबी नीचे ही आ रहा है नीचे किस तरफ जाने के लिए अब वही तो मुझे भी नहीं आइडिया है हो सकता तो ये एक रूम देखिए ये क्या है मुझे भी नहीं पता ये तो भूल जुलया टाइप का है ये सब सब कभी रूम रहा हो कमरा रहा हो क्या रहा हो मुझे भी नहीं इल्म लेकिन जो भी चीज हो अब ये अच्छे हालात में तो फिलहां नहीं है ये देखिए तो दोस्तों ये जैसा आप हमारे पीछे देख रहे हैं ये कमरा अगर इसके अंदर चलें कुछ दिख रहा हैं अंदर सिर्फ डार्कनेस हैं अंदर नहीं जाएंगे तो जैसा आप देख रहे हैं यहां पर हमारे पीछे ये कभी इमारत वगारा कुछ रही होगी चुके धीरे धीरे वक्त के साथ ये ढढ़ा भी रही है तो पता नहीं चल रहा है कि पहले इसका क्या नक्ष़ा रहा होगा अब मेरे हाथ को ये जमाने का नक्ष़ा लग जाए कि ये किस तरह की अमारत थी तो हम कुछ कह सकते हैं बाराल तो ये देखिए ये कमरा नुमा ही है और किस तरह से इसे बनाया गया है इसे मैं खुद नहीं कर सकता और ये उपर से नीचे की तरफ देखें तो ये रास्ता है एक तरफ और इसमें हम जा सकते हैं और ये काफी अंधेरा यहां पर दोस्तों ये देखिए अंदर से जब हम आ रहे हैं बाहर की तरफ तो ये होस के सामने निकल रहे हैं ये देखिए कितनी उचाईपे है तो ये एक तरह से खिलाबंदी हो गई है मतलब इस तरफ से कोई भी दुश्मन नहीं आ सकता है और दूसरा ये है कि सामने पानी है तो मतलब आबादी भी रहेगी और इस तरफ आप देख सकते हैं दोनों जानी उसी तरह से खिलाबंदी की गई है और ठीक इसके उपर आप देखिए ये इस तरह से बनाया गया है तो ये उस जमाने के जो आर्किटेक्ट थे उन्होंने क इस तरह से इसे डिजाइन किया गया तो उनको इसके लिए वाव वाही तो मिलनी चाहिए बाराल तो अब हम इस जानीब चलते हैं ये देखे बाहर निकल रहे हैं आपन और ये क्या है जरा इसे भी देख लेते हैं एक नजर और ये भी कुछ था कमरा रूम रहा होगा फिलह कमरे हैं चोटे-चोटे यहां पर अब इस कमरे का क्या था है ये मुझे तो दोस्तों जैसा मैंने आपको पहले बताया कि मैं पहले भी कई मॉन्यूमेंट्स में घूम चुका हूं मैं आता जाता रहता हूं लेकिन ये जो जगह है ना ये इतनी साफ सुथरी और विल्ड में इतनी खुफूरत है कि मुझे ये लगता है कि ये तो एक बार जिंदगी में इन्सान को ये जगह जरूर भूमनी चाहिए और काफी मतलब साफ सुथरा हर्याली है और जो यहां आने का टिकट है वो भी बहुत ज्यादा नहीं है तो हम ऊपर चल रहे हैं इस तरफ चलेंगे खिल जाता है प्यान ही लो ने ये देखिए और जा रहा था लेकिन फिर मुझे लगा के इस तरफ अंदर भी हो लेना चाहिए जब मैं आया हूं तो इस तरफ भी ज़रा घूम लू तो जैसा मैंने उस वक्त भी आपको देखाया था कि किस तरह से यहां से लोग बाहर देख सकते हैं काफी खूबसूरत काफी वसी और बेहतरीन बना हुआ है और काफी ठंड का यहां पर हैसास हो रहा है हो सकता है मौसम ठंड का है इस वज़े कर ऐसा लग रहा हूं तो यह ऐस सच है क्या यह मुझे खुद भी नहीं पता उधर रास्ता लौक है तो हम वापस लौट रहे हैं इस तरफ तो अगर आप यहां पर देख रहे हूं तो सेम जैसे हम नीचे आए थे तो नीचे भी इसी तरह का था और इसके ऊपर भी सेम इसी तरह से हैं तो अब फाइनल चलते हैं ऊपर तो यहां पर लोग फोटो भी क्लिक करवा रहे हैं बड़ी गहमा गहमी है तो क्या पता क्या है यहां पर तो मुझे खुद भी नहीं समाझ में आ रहा है तो यह शायद कोई कबर है किनकी है अगर इसको आप देख पा रहे होंगे तो इस पे लिखा हुआ है अल्लाः तो यह बबर है आज कल टिक टॉक की एनाम की एक नई परजादी भी मार्केट में आ गई है तो आपको इस तरह के मॉनुमेंट में वो अपने काम को अंजाम देते हुए साथ-साथ दी जाएंगे तो यह एक आम और कॉमंसिक समझ हो गई को लोगों के बीच में कैसे मॉनुमेंट में जाके वो बनाएं दोस्तों यह देखिए फिरोशा का मकबरा जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं लोग यहाँ पे तस्वीर वगएरा प्लिक करवा रहा हैं यही है और यह पुरा एलाका है यह पूरानी बांडरी से गårई होई लिए कि बांडरी कब हुए मुझे इसका हिल्म नहीं है इसके पीछे बड़े Congress बड़े मकानाह बने बड़े बड़े मकानात बने हैं बड़ी ещё पॉष बेकर अलाके है तो उसके बीच गेट बंद है तो गार्ड साहिब ने बताया कि गेट खुला वा है आप खोल के अंदर जा सकते हैं जैसा यह आप फिरोशा तुगलक के इस पे देख सकते हैं महरावे हैं इस पे कलमा लिखा वा है ला इलहा इल्ला और ना जाने बहुत सारी चीजें हैं सो अब इसके अंदर हम चलते हैं गेट खुल के असलाम आले कुछ तो शायद ये बीच में फिरोशा तुगलक की मजार है कब्र है और वो हो सकता है उनकी वाइफ का हो यहां पर कोई कत्बा वगारा तो लगा हुआ नहीं है यहां पर तीन चार हो सकता कोई उनके बेटे ब खुलक मुहम्मद शातुलक बड़े मशहूर बाशा गुजरे हैं हिंदुस्तान के और यह वो दौर था जब हिंदुस्तान पे मंगोलों का और उसके बाद तैमूर बगारे का भी हमला हुआ है इसके बाद इन लोगों ने हिंदुस्तान को बचाया और कई बार जंगे भी तो जैसा आप उनकी कब्र देख रहे हैं हम वहां पे मौजूद है अब हम बाहर निकलते हैं मकबरे के अंदर से गेट लॉक कर दिया है अब मैं वापस निकल रहा हूं तो देखा आपने यह मदर्सा मकबरा और ना जाने बहुत सारी चीज़ें यहां पे हैं तो दोस्तों यह देख रहे हैं जैसे आप यहां पे बहुत सारी चीज़ें हैं बहुत सारे चुटे चुटे मौनिमेंट्स हैं यह सारे मौनिमेंट्स पांच सो च्छे सो साथ सो साल पुराने हैं जिसमें यह दो खुद फिरोशात तॉलक आराम फरमा रहे हैं तो यह सब है अभी मैंने नोटिस किया है कि यह भी कोई मख़ए या मजार है लेकिन किसका है यह मुझे नहीं पता चल रहा है क्योंकर यहां पे किसी भी तरह कोई भी कत्बा नहीं है लेकिन देख के ऐसा ही फिल हुआ कि ये कोई मजार या मखबरा ही है तो यहाँ पर ऐसी कई सारी अमारत है ये देखिए आप यहाँ पर और फिर ये हमारे नस्दीक में आप खुद देख सकते हैं किसे के बीच में औके आजए पहूं पही हैं तो यह देख बुप रहे हैं के यह परानी आमारते और तो फाम के लिखावा प्ता चल रहा है कि किन की कबjà है is यह तुखलक कालीन मखबरे हैं और इसके बारे में तो बहुत जादी कुछ जानकारी यहां पर मौजूद नहीं है कि यह किसके खबर है लेकिन दच्छीन पूर्वी यह सारे इसके बारे में लिखके डाला गया है तो यह है अगर आप देख रहे हों तो यह देखिए इस जानीब से रास्ता है पूर्व से पच्छीम की तरफ और यह जो पुरानी कबरे हैं यहां पर देख सकते हैं यहां पर इसी तरह से इसमें भी सेम वैसा ही है और दूर बादशा का है तो हो सकता है वो बादशा का रहा हो यह उनके वजीर का हो लेकिन बाराल मुझे नहीं पता है तो मैं इसको जज नहीं कर सकता सो किसी तरह से देखे एक कबर यहां पर भी है और यहां पर भी पत्थर हो सकता है यह भी कोई कबर हो मुझे इसका इल्म नहीं बारे आल यह देखे यहां पर तीन गुंबद वाली इमारत है दो सामने दिख रहा एक इसके पीछे है लेकिन यहां पर जो बोर्ड लगावा है इसके हिसाब से यह कोई मकबरा है लेकिन आज के डेट में इसका कबरी की कोई खास निशानी यहां पर मौजूद नहीं है सो अगर आप चलिएगा तो अंदर भी चलके हम आपको दिखाते हैं कि अंदर में क्या है सो यह है शायद यहीं कहीं पर कबर बगारा रहा होगा सो अब तो है नहीं कुछ और यह पीछे आप टाल देख सकते हैं और यह देखे एक बहुत ही मज़दार चीछ पीलर देखे कि रखा हुआ है बस कि अधर आप देख पा रहे हों तो पीलर एक के ऊपर एक रखा हुआ है कोई फिक्स नहीं है तो कितने बार जलजला आया बहुत सारी चीज़ लेकिन इसके जो आर्किटेक्टेक्टरल नमूने हैं उसको कोई नोक्सान नहीं हो पाया तो वह एक इसके तो यही वह पार्क है कोई देख सकते हैं यहां और यह बीच में ताल है और यह देखिए अब पुरानी इमारत का हिस्सा जो अभी तक कुछ बचा रह गया है अच्छे से बौर्ड लगा वान दो पता नहीं चल पाता है कि कौन सी चीज क्या है कि यहां पर देखिए अप्पिर से हम नीचे उतर रहे हैं और आपको अच्छे से हम वाइड एंगल से देखाने चाहेंगे अब देख सखें तो यह देखिए कोई कमरा रहा होगा कभी जिस तरह से इसका आर्क है यह रूम है यह देखिए पुराना पत्थर कभी भी गिर सकता है बाराल यह इसका रास्ता है और यह क्या होगा मुझे भी नहीं पता हमारे होता तो मुर्गी इसमें रखाता बाराल तो यह जो पूरी इमारत आप देख रहे हैं यहां से अगर आप तोलकाबाद फोर फिरोश्या तोलक है तो सेम यह तो एक ही दौर का है सारा मामला तो फिरोश्या तोलकाबाद भी एक है जगह है तो उसमें भी इसी तरह से क्या पता मार्केट है क्या था यह मुझे भी नहीं समझ में आ रहा है लेकिन छोटे छोटे चोटे कमरे हैं आर्ट वाई आर्ट थे यह हर जमाने में मौझूद थे चुकर फिरोशा तुखलक और जो तुखलक डैनेक्टी वाले ने तुखलका बाद में जो खिला बनाया था वो सीम जैसे इसी तरह से है वो अभी इससे अच्छ जो सो कॉल्ड लव वर्ड्स का अलाका है बहराल है यह क्या रहा होगा मुझे फुद्र ही नहीं समझ में आ रहा है तो देखिए अब हम उपर चलने की कोशिश करते हैं यहां पर से वाउ तो हम इसके अंदर से बाहर निकले थे अब है और यह जो पूरा इलाका है आप देखिए अभी हम नीचे यहीं पर थे तो तो यह संसेट के बाद बंद हो जाता है संसेट देखने ही के लिए ज्यादा तर लोग यहां पर आते हैं वो देखिए पुरानी मॉनुमेंट पुराने मॉनुमेंट और यह हैं पुरा यह और यह चुक्के अब मगरिब का टाइम हो रहा है यानि संसेट का तब यह बंद होने का टाइम है तो चलिए हम वापस यहां पर से चलते हैं और यह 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 ये ये एकर की नीचे आ गये और यह देखिए कहा पहुंचे हम यहां पर तो अक्सर कई दोस्तों का ये ख्याल होगा कि ये सारी अलाके वीरान क्यों होगा ये क्या हुआ था यहां पर तो इसकी दो तीन वज़ा है वो समझ लिजे पहला ये ये दिल्ली का दूसरा शहर है यानि आज से 700 साल पहले ये जगा अबाद हुई थी उसकी बाद दिल्ली में अलग-अलग बादशा आते रहे उन्होंने अलग-अलग दौर में अपने-अपने नई शहर बसा है आखरी जो शहरबसा है वो है, आज का वो इलाका जहां पर राश्टपती भावन है जिसको लुटियन्स दिली करते हैं उसे पहले शाज़हना बाद था जो पुरानी दिली थी तो वो सारे इलाके थे तो वो सारे इलाके थे तो वो बसता गया बन्तब कोई नया अलाका बसता है तो लोग वहां माईगरेट कर जाते हैं और जो पुरानी सल्तनत रहती है वो ड़ा जाती है वो खत्म हो जाती है लोग इधर से भर चले जाते हैं और एक चीज़ और होता है जोनोसाइड तो दिल्ली में बहुत सारे जोनोसाइड हुए हैं जिसे नादिर शाह ने किया था फिर जब अंग्रेज आया 1857 में उसमें जोनोसाइड हुआ फिर 1946-1946 में जो मुल्क के बटवारा हुआ उसमें दंगे हुए तो एक दूसरे का लोगों ने खुन बहाया तो ऐसे बहुत सारे जोनोसाइड आपस में होते रहें तो एक विरान होने की वज़ा वही है कि जब नहीं सल्तनात आती है तो पुरानी चीज़ खत्म होती है तो यस तरह की यह सारी पुरानी चीज़ें खत्म हो गई तो आपको जो नए इसमें आपको दिखेगा तो पुरानी दिल्ली आपको जादा यानि जो शाह जहानाबाद का आपका आप आपको जादा बाद दिखेगा पुराने सिंस में फिर आप लुटियंस को देखिए वो नया है फिर नहीं नहीं बहुत सारे दिल्ली में बसते गए तो वही है कि जब नहीं चीज को याएगी तो पुरानी चीज हट्म हो जाएगी तो यह उसी का एक जीता जाकता नमुना है तो इससे हमें इबरत लेनी चाहिए, यहां में सीखना चाहिए, देखिए दोस्तों, यहां पर आगे की तरफ बढ़ते हैं, अब मगरिब भी हो गया है, तो अब हम लोगों को चलना भी होगा, तो अब उसी हिवाद से अपन तैयारी कर लेते हैं, कि हम कहां जाएंगे? तो चलिए दोस्तों, आगे की तरफ चलते हैं, जैसा आपने देखा यह जो पुरानी इमारते हैं, यहां पर सारी मौजूद हैं, और इसके पीछे आप हमारे पीछे भी देख रहे होंगे लगातार, तो यह सारी प्रोटेक्टेड मौनुमेंट्स हैं, तो यहां पे मेरे ही साथ से आज जब मैं पहली बार यहां पे उपर में आ रहा हूँ, तो मुझे यह लगता है कि लोगों को यहां पर आना चाहिए, और यह एक ऐसी जगहा है, जहां पर इनसान आके बोर नहीं होगा, व यहां पर पुराने होज हैं, उसे साफ सुथरा और मिंटेन रखा गया है, यहां पर पार्क वगारा भी उसी तरह से बनाया गया है, साफ सुथराई का पूरा ख्याल रखा गया है, जिसकी वज़ा कर काफी अच्छा महौल है यहां तो दीजिए हमें इजाजत, हम फिर आप को हमारा वीडियो पसंद आया, तो सब्सक्राइब नहीं करने कहीं कहीं, तो ठीक है, सब्सक्राइब कर सकते हैं वैसे, ठीक है, शुक्रिया